अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम शुरू करने जा रहे हैं यूनिट नंबर फोर का लास्ट टॉपिक जो है using children literature to teach mathematics. So interesting चीज़ ये आएगी कि हम बच्चों को लिटरेचर पढ़ाने जा रहे हैं। क्या लिटरेचर साइंस की तरह मैथ को भी सपोर्ट कर सकता है? बिल्कुल कर सकता है, और हमारे पास के बहुत से तरीके हैं। आइए हम देखते हैं कि क्या है। जब हम बच्चों को कहानियों की किताबें देते हैं और इनकरेज करते हैं कि उसके अंदर से वो मैथ के प्रॉब्लम्स को सॉल्व करें और डिस्कस करें मैथ के कॉन्सेप्ट से रिलेटेड लैंग्वेजेस को, या मैथ के कॉन्सेप्ट के लेंस में कहानी के दौरान जो कुछ हो रहा है उसके प्लॉट में जो प्रॉब्लम्स और इश्यूज आ रही है उसको सॉल्व करें, तो डेफिनेटली ये बड़ा इंगेजिंग होता है, बहुत ही इंटरेस्टिंग होता है। हमें बहुत सी रिसर्च स्टडीज़ बताती हैं कि हम लिटरेचर को, बच्चों की कहानियों को मैथ पढ़ाने में क्यों इस्तेमाल करते हैं। उसकी एक बहुत बड़ी और अहम वजह ये होती है कि जब हम मैथ्स को वाया लिटरेचर पढ़ाने लगते हैं तो बहुत ही इंटरेस्टिंग किस्म के कॉन्सेप्ट ऐसे होते हैं जो हम उसमें इंगेज कर सकते हैं। हम उसमें वैरायटी ऑफ टेक्नोलॉजी इस्तेमाल कर सकते हैं, टीचिंग मेथड इस्तेमाल कर सकते हैं और लैंग्वेज और अरिथमेटिक की लिटरेसी इकट्ठे डेवलप होना शुरू हो जाती है। तो लिटरेसी में वोकेबलरी तो वोकेबलरी है, चाहे वो आपकी लैंग्वेज की हो, कल्चर की हो, मैथ की हो या साइंस की हो। हमारे सामने एक एग्जाम्पल है मार्लिन बर्न्स की। She is a renowned author, math educator हैं, और उनका कहना क्या है? उनका कहना ये है कि मोस्ट ऑफ द टाइम जो टीचर हैं वो कंफर्टेबल नहीं होते, स्पेशली अर्ली ईयर्स में अरिथमेटिक को पढ़ाने के लिए, स्पेशली अगर उनका मैथ अच्छा ना हो। और हमने पहले भी डिस्कस किया था कि अर्ली ईयर में एक्चुअली एक ही टीचर होता है जो कि आपका साइंस का भी टीचर है, मैथ का भी टीचर है, लैंग्वेजेस और आर्ट का भी टीचर है। तो अगर टीचर का अपना मैथ अच्छा ना हो तो वो कोशिश करता है कि मैं मैथ की तरफ ना जाऊँ, मैं लैंग्वेज आर्ट या रीडिंग की तरफ चला जाऊँ। टीचर्स को कैसे मोटिवेट किया जाए कि वो मैथ के अंदर अपना कॉन्फिडेंस बिल्डअप करें? आ, अगर टीचर्स कहानियों के थ्रू मैथ पढ़ाएं तो कहानियों के अंदर क्या मौजूद होती हैं? कहानियों में तस्वीर मौजूद होती हैं, ज़बरदस्त किस्म की सिचुएशन होती है, प्लॉट होते हैं, कैरेक्टर होते हैं। टीचर्स के लिए आसान होता है बच्चों की अटेंशन को कैच करना, उनकी इमेजिनेशन को स्टिमुलेट करना जब वो कहानियाँ रिप्रेजेंट करते हैं और मैथ की प्रॉब्लम्स कहानियों की फॉर्म में बच्चों के सामने लाते हैं। आ, इस तरीके से दो इफ़ेक्टिव काम होते हैं। एक तो ये होता है कि टीचर्स बच्चों में एक पॉजिटिव एटीट्यूड डेवलप कर लेते हैं और उनके अपने अंदर भी डेवलप होता है कि मैथ कोई डरने वाली चीज़ नहीं है, और बच्चे जो हैं वो कंफर्टेबल तरीके से करिकुलम के जो माइल स्टोन्स हैं या मैथ के कॉन्सेप्ट हैं वो समझ जाते हैं और टीचर उन्हें समझाने में कॉन्फिडेंस के साथ कामयाब हो जाते हैं। अब हमारे सामने वल्समैन के सात मेथड हैं। आप वल्समैन ने क्या किया कि नाइनटीन नाइन्टी टू में उसने रिसर्च की और उसे पता चला कि सात मेथड ऐसे हैं जो टीचर इस्तेमाल कर सकते हैं बच्चों के लिटरेचर को पढ़ाते हुए मैथ की टीचिंग में या लिटरेचर को मैथ की क्लास में इन्वॉल्व कर सकते हैं। Number one, to offer a framework mathematical based task के लिए। आप कहानी में से एक फ्रेमवर्क निकालें, उसमें से प्रॉब्लम निकालें और उसको मैथ की टास्क बना दें। टू प्रेजेंट मैनिपुलेटिव्स, जिसके अंदर एक वैरायटी ऑफ कॉन्टेक्स्ट अवेलेबल हो और उसको कहानी से निकाल के एक दूसरे अंदाज में पेश किया जाए ताकि उससे मैथ के कॉन्सेप्ट सॉल्व किए जाएं, क्योंकि वहाँ प्लॉट भी है, करेक्टर भी है, प्रॉब्लम भी है। आ, बच्चों को इनकरेज करते हैं कि वो Mathematics को क्रिएटिव तरीके से सोचें, क्रिएटिव, आर्टिस्टिक और गेम्स के स्टाइल में करें, जिसमें करने में ज़्यादा फ़न है, ज़्यादा इंजॉयमेंट है। और प्रेजेंट अ थॉट प्रोवोकिंग इश्यूज़, ये बताया जा सके कि जो मैथ है उससे आपके एवरीडे जो इश्यूज़ हैं वो रिजॉल्व किए जा सकते हैं और उनका हल निकाला जा सकता है। जैसे कहानी में आप एक प्रॉब्लम का हल निकाल रहे हैं via mathematical concept. To get ready for a mathematical idea और एबिलिटी, आपको तैयार किया जा रहा होता है मैथ की उस क्लास के लिए जहाँ पे आपको नया कॉन्सेप्ट सीखना है और उसके लिए कुछ इन्फॉर्मेशन और बेसिक प्लॉट का आपको आना ज़रूरी है। आ, बच्चों को जो है क्लैरिटी देने के लिए एक मैथमेटिकल आइडिया या एबिलिटी के बारे में हम कहानियों को इंगेज कर सकते हैं। कहानियाँ बुनियादी तौर पे करती ये हैं कि वो आपकी टेक्स्ट बुक या जो एक्सरसाइज बुक है उससे अलग एक एप्लीकेशन लेवल अप्रोच बच्चों को देती हैं कि वो मैथ के जो प्रॉब्लम मैथ की बुक में सॉल्व कर रहे हैं, अगर रियल लाइफ में आ जाएं या कहानी के प्लॉट में एक सिचुएशन में आ जाएं तो उन्हें कैसे सॉल्व किया जाए और कैसे हम मुख्तलिफ़ किस्म के मैथमेटिकल आइडियाज़ के थ्रू इनको सॉल्व कर सकते हैं। तो these are the creative ways जिसके थ्रू हम स्टोरीज़ और मैथ दोनों को इकट्ठे लेके चल सकते हैं।